दोस्तों, अभी मैं JNU के सतलज हॉस्टल में कमरा नंबर 102 हूँ, 102 में हूँ, 102 में, और मेरे साथ JNUSU के अध्यक्ष और AISA के लीडर Dhananjay हैं। रिजल्ट आ चुका है, लेफ्ट पैनल के तीन कैंडिडेट और BAPSA के एक कैंडिडेट जीत चुके हैं। एबीवीपी को बुरी तरह से आ, हार का मुंह देखना पड़ा है। और ये जो इलेक्शंस है, भले ही एक यूनिवर्सिटी का इलेक्शंस हो, लेकिन JNU के बारे में सब लोग जानना चाहते हैं। दिल्ली में है, राजधानी में है, एक बड़ी यूनिवर्सिटी है, तो यहाँ से जो भी मैंडेट जाता है उसका असर देश की राजनीति में पड़ता है। तो इसी सिलसिले में हम Dhananjay से बात करेंगे। और Dhananjay खुद एक वंचित तबके से आते हैं और एक वंचित तबके के इंसान को, एक छात्र को जो सरकारी स्कूल में पढ़ता है, जिसको खाने और रहने की भी सुविधा इस देश में नहीं है, वहाँ से JNU तक का सफ़र करना, फिर यहाँ से अध्यक्ष बनना, ये कोई मामूली बात नहीं है। पेपर में और अखबार में आपने सुना होगा कि 30 साल के बाद या 27 साल के बाद कैंपस में Dhananjay जो हैं वो Dalit President के तौर पे उभरे हैं। तो हम कुछ इससे भी रिलेटेड सवाल इनसे पूछेंगे। Dhananjay, सबसे पहले आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने टाइम दिया हमें, और आपको बहुत बहुत मुबारकबाद कि आप बिहार के गया ज़िले से, जो कि काफ़ी पासमानदा और पिछड़ा है, वहाँ से आप यहाँ तक आए, एक लंबा सफ़र तय किए, आज अध्यक्ष बने।
बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया,
और Dhananjay जो हैं PhD कर रहे हैं JNU में, आर्ट्स एंड एस्थेटिक सेंटर में, तो आपको बधाई,
बहुत शुक्रिया भाई जी, बहुत शुक्रिया।
तो सबसे पहली बात तो हम करेंगे आपकी ज़िंदगी के बारे में, और कुछ इंटरव्यू मैंने आपके सुने भी, और मुझे तो यही आ, मालूम हुआ कि आपके पिताजी एक कांस्टेबल थे और रिटायर करते करते इंस्पेक्टर बन गए।
जी।
गया से आपका ताल्लुक है, अंबेडकर समाज से आप आते हैं, लेफ्ट की राजनीति करते हैं। तो कुछ बताइए, गया से यहाँ तक का सफ़र कैसा था और सियासत में कैसे आप आए और Left politics के साथ आप कैसे जुड़े?
देखिए, गया तो मेरी पैदाइश की जगह है और जहाँ गया में एक छोटा सा ब्लॉक है गुरारू। गुरारू कह लीजिए कि पहले शुगर फैक्ट्री वहाँ होती थी, तो वहीं पे हम बसे हैं। और वहाँ से हमारा गांव है सात किलोमीटर दूर, जिसका नाम है मौलागंज। मौलागंज कह लीजिए कि एक जो मेन गांव है दिघी, उसके कह लीजिए कि 200 मीटर दूर पे एक किनारे में बसा हुआ गांव है, जिसको टोला बोलते हैं। हमारे यहाँ दूसरा टोली, चबर टोली जो चलता है,
मतलब कास्ट की बुनियाद पे भी हमारे गांव में इलाके बटे हुए हैं।
तो इलाके बटे हुए हैं, बिल्कुल बिल्कुल।
जी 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 जी
तो वैसा ही एक टोले में शुरुआत, मतलब बचपन पैदाइश हुई और उसके बाद फिर पूरा परिवार गुरारू पहले शिफ्ट होता है और उसके बाद पिताजी का ट्रांसफ़र रांची, उस समय झारखंड बनता है 2000 के दौरान, तो उस समय हम लोग सब रांची शिफ्ट होते हैं।
जी जी
परिवार में मेरी माँ, मेरे पिताजी, मेरे भाई, मेरी बहन और मैं।
कुछ लोग गुरारू ही रहते हैं। और अब देखिए कि उस समय मेरे पिताजी थोड़े शिक्षा को लेकर, एजुकेशन को लेकर हमेशा से चिंतित रहने वाले व्यक्ति हैं कि हमेशा से वो चाहते हैं कि उनके घर का सदस्य पढ़े, और इसमें कभी कोताही उन्होंने नहीं की। हालांकि एक उस समय वो कह लीजिए कि हवलदार थे, तो उस समय की बात है कि छोटा मतलब कम पैसे में ज़्यादा बड़ा परिवार को चला पाना एक मुश्किल की बात होती है।
कितने भाई कितने बहन थे आपके जी?
हम तीन भाई तीन बहन हैं।
जी जी।
हाँ, तो तो चला पाना बड़ा मुश्किल है। बड़े भाई की भी शादी हो चुकी है, बहनों की भी शादी हालांकि हो चुकी है, बड़ी बहनों की पहले हो चुकी है शादी।
जी। जी जी जी।
तो आ, हम रांची आते हैं। रांची में मेरी सरस्वती शिशु विद्या मंदिर में मेरी पढ़ाई होती है।
जी जी।
और ये रांची में ही, रांची में धुरवा में वहाँ पे होती है।
कहाँ पे कहाँ पे? जी जी जी।
और उसके बाद उसके बाद फिर मैं 2014 में दिल्ली आता हूँ।
जी।
दिल्ली में दिल्ली विश्वविद्यालय में ग्रेजुएशन होता है मेरा Political Science ऑनर्स में, अरबिंदो कॉलेज में।
जी जी।
और 2014 में जब मैं आ रहा हूँ तो हम लोग भी देखते हैं कि पूरे देश में एक लहर है, मोदी सरकार की लहर है कि एक कांग्रेस करप्ट है और तमाम चीज़ें चल रही हैं, लेकिन हमें नहीं
कांग्रेस ही नहीं, अपोजिशन ही पूरी करप्ट है। <laughs> जी जी जी।
नहीं नहीं उस समय की मैं बात बता रहा हूँ। 2014 में एक डिस्ट्रेस रहता है कांग्रेस के खिलाफ और छोटे छोटे बच्चों तक पहुंचता है वो, क्योंकि इतना प्रचार हो रखता है।
जी जी जी। जी।
बीजेपी इस स्तर तक पहुंच जाती है, हर एक टीवी चैनल पे, हर एक सड़क चौराहों पर, हर जगह प्रचार का एक उन्होंने लगा रखा होता है अपना पोस्टर बैनर, और लोग उस नारे से एकदम कनेक्ट कर रहे होते हैं कि बहुत हुआ महंगाई का वार, अब की बार मोदी सरकार।
हम्म, जी। जी जी। जी।
तमाम चीज़ें लोगों के, हम बारहवीं करके आ रहे हैं और हमारे देख रहे हैं कि सबके जहन पे है। लेकिन फिर जब मैं दिल्ली विश्वविद्यालय आता हूँ तो उसके बाद आ, कई छात्र संगठन से मेरी मुलाकात होती है, जिसमें AISA AISA all India student association उस समय एफ वाई यू पी से लड़ रही होती है और लड़कर आई होती है। तो वहाँ पे देखिए ना कि हम लोग इसलिए भी राजनीति में उतरते हैं कि कौन सा संगठन आपसे ज़्यादा करीब है, कौन सा संगठन आपके आइडियोलॉजी, आपके आइडिया से मैच करता है, कि या फिर कौन सा संगठन आपके दुख में, दुख का साथी है। तो उस समय आप देखिए कि तीन साल का कोर्स चार साल में करवाने का बात होती है एफ वाई यू पी में। तो एक तो होता है कि आपको हर महीने, दिल्ली विश्वविद्यालय ऐसा है कि जहाँ पे आपको फ़ीस तो उस समय मतलब सेमेस्टर का पाँच हज़ार था हमारा, लेकिन हर महीने छः हज़ार सात हज़ार रुपया रूम रेंटल लगता था और तमाम चीज़ों का, हॉस्टल की कोई व्यवस्था नहीं है वहाँ पर। तो हम लोगों को वही है कि एक तारीख को जब घर से मंगाना पड़ता है पैसा, तो एक बार दिमाग वो होता है कि हो पाएगा, कैसे हो पाएगा, ये सारी चीज़ें हैं। और उस समय तक पिताजी भी रिटायर हो चुके थे, 2012 में उनकी रिटायरमेंट हो चुकी थी, 2014 में मैं बीए में पढ़ रहा हूँ। तो वही मुझे लगा कि, और यही बात AISA के लोग बता रहे थे कि चार साल का होगा तो कितना इकोनॉमिकल बर्डन बढ़ेगा, और जबकि कोर्सेज भी मैंने देख रहा हूँ, सिलेबस भी देख रहा हूँ, तो बहुत कुछ बदलाव नहीं है उसमें। और ऐसा है कि बीए के छात्र, Political Science के छात्र को ए प्लस बी का होल स्क्वायर पढ़ाने के लिए बोला जा रहा है, या फिर कह लीजिए कंप्यूटर में पढ़ाने के लिए बोल रहे, तो मुझे लगता है कि जो स्टूडेंट बारहवीं के बाद ऑनर्स चुन रहा है और वो जान रहा है कि मुझे Political Science पढ़ना है, वो एक लक्ष्य के साथ आया है, आप उसको एक तो आ, ऐसा कोर्स डिज़ाइन किए हैं कि जिससे उसका बहुत सरोकार नहीं होगा, और दूसरा ये है कि उस पर आप इकोनॉमिकल बर्डन डाल दिए, और उसके खिलाफ AISA लड़ रही थी, तो मैं AISA के साथ वहाँ जुड़ता हूँ। और फिर उसके बाद तमाम आंदोलन, उस समय देखिए कि इस कैंपस में ऑक्यूपाई यूजीसी के लिए लोग खड़े होते हैं, नॉन नेट फेलोशिप को बचाने की लड़ाई शुरू हो जाती है। तो मैं बीए का रहता हूँ दिल्ली विश्वविद्यालय में और यहाँ आता हूँ ऑक्यूपाई यूजीसी में। रोहित वेमुला की सांस्थानिक हत्या होती है, JNU उठा खड़ा रहता है, हर जगह प्रोटेस्ट, आप देखिएगा मंडी हाउस से लेकर जंतर मंतर तक मार्च हो रहे होते हैं, तो उन सारे जगहों पर मेरी मौजूदगी रहती है। एफ टी I I में गजेंद्र चौहान की एंट्री होती है, उसके खिलाफ एफ टी I के छात्र प्रोटेस्ट कर रहे होते हैं एम एच आर डी पर, वहाँ पुलिस अरेस्ट भी करती है, तो वहाँ पे भी मैं खड़ा रहता हूँ, उनके साथ जुड़ा हुआ रहता हूँ। तो इस तरह कह लीजिए कि जितने आंदोलन हुए और AISA जहाँ जहाँ पहुँची वहाँ वहाँ मैं गया। और उसके बाद फिर मास्टर्स जो मेरा है, मास्टर की डिग्री मैंने हासिल की अंबेडकर विश्वविद्यालय से परफॉर्मेंस स्टडीज़ में। परफॉर्मेंस स्टडीज़ इसलिए कि जब मैं Political Science पढ़ रहा था डीयू में, तो उस समय मैं थिएटर करने लगा था, क्योंकि मैं लिखता भी था, नाट नाटक के गीत लिखता था, नाटक करने का भी बड़ा शौक था। तो कहने का होता है कि आप, और फिर इसके साथ सिर्फ कॉलेज थिएटर में नहीं, मैं एक पॉलिटिकल थिएटर में भी जुड़ा। संगवारी, लाल वर्दी पहन के हम JNU में भी आते थे।
जामिया में मैं था तो वहाँ पे एक्टिव था जी।
हाँ, जामिया में भी हम लोग आते रहे हैं।
जी।
और मुझे लगता था कि संगवारी एक ऐसा, या फिर थिएटर ग्रुप एक ऐसा जगह है जहाँ से आप अपनी बात को बहुत आसानी से कह सकते हैं, गीतों के ज़रिए, नाटकों के ज़रिए। और देखिएगा कि जितने भी पॉलिटिकल मोबिलाइजेशन होते थे वहाँ पे नाटक को बहुत तरजीह दी जाती थी कि लोगों को और मोबिलाइज़ करने के लिए, लोगों को और एक जगह लामबंद करने के लिए। तो नाटक का अपना महत्ता था, और उस समय तो नाटक के ज़रिए भी हम लोगों ने अपनी पॉलिटिक्स, पॉलिटिकल एक्टिविज़्म किया, एक कल्चरल एक्टिविज़्म के साथ साथ। फिर उसके बाद मास्टर्स में मैं अंबेडकर परफॉर्मेंस स्टडीज़ में पोस्ट ग्रेड पोस्ट ग्रेजुएशन होती है मेरी, और अंबेडकर में भी मैं काउंसलर का चुनाव लड़ता हूँ AISA से। वहाँ SFI की एक बड़ी मजबूती रहती है। और उसके बीच में मैं आ, हम दो सीट, जब हम पहली बार वहाँ पे चुनाव लड़ रहे होते हैं AISA, तो हम दो सीट दो जगह
तो यानी आप एक आप काउंसलर रह चुके हैं अंबेडकर यूनिवर्सिटी में AISA के बैनर तले, यानी पॉलिटिकल शुरुआत जो चुनाव जीतने की है JNU से पहले अंबेडकर में शुरू है।
हम जी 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 AISA के बैनर के तले। हाँ हाँ, अंबेडकर विश्वविद्यालय में मैं जीत चुका हूँ एक चुनाव, मैं काउंसलर का चुनाव जीता हूँ वहाँ पे।
जी जी जी।
और भारी अंतर से जीता हूँ मतलब।
जी।
तो फिर उसके बाद उसके बाद फिर मैं यहाँ जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय में एमफिल में नामांकन होता है मेरा थिएटर एंड परफॉर्मेंस स्टडीज़ में ही school of arts and aesthetics में। तो वहाँ पे एमफिल और उसके बाद मैं पीएचडी फ़र्स्ट ईयर में।
तो पीएचडी किस टॉपिक पे आपकी?
मेरा सिर्फ पीएचडी है मुशायरा इन कंटेम्प्रेरी टाइम, आज के वक्त का मुशायरा।
अच्छा, आज के वक्त का मुशायरा। जी।
हाँ, जिसमें हम स्पॉन्सरशिप देख रहे हैं कि मुशायरा कौन-कौन लोग हैं जो Organize कर रहे हैं, उनका मकसद क्या है।
जी जी। जी जी।
दूसरी चीज़ें हैं कि मुशायरा का जो मंच है वो कैसे एक रेजिस्टिव रेजिस्टेंस का स्पेस बन रहा है, सी एन आर सी के दौरान हम देखते हैं।
जी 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 जी।
तो इन सारे चीज़ों को लेकर अभी मैंने प्रपोज़ल दिया है और इसी आधार पे मेरा सिलेक्शन हुआ है।
जी जी, बहुत अच्छा।
जी जी।
एक सवाल मैं पूछूंगा, थोड़ा और पीछे में जाऊंगा कि आपको कास्ट डिस्क्रिमिनेशन कब महसूस हुआ आपकी ज़िंदगी में, कैसे महसूस हुआ?
जी जी।
क्योंकि जो भी इंसान या जो भी बच्चा अंबेडकर समाज में पैदा होता है, चूंकि ये कास्ट इनइक्वालिटी है वो समाज इम्पोज करता है, ये तो कोई नेचुरल है नहीं।
जी जी।
आपको कैसे कब महसूस हुआ कि नहीं ये तो समाज ऐसा है, समाज तो लोगों को जात के आधार पर भेदभाव करता है?
ये तो जानिए कि जब मतलब होश हम लोग संभालते हैं।
या कोई ऐसी बात हो जो आप शेयर करना चाहते हैं?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, मतलब जैसे हम लोग होश को संभालते हैं तो आ, हमें अपनी जाति पता चल जाती है।
जी।
दलितों को उनकी जाति पैदाइश के बाद हाँ पता चल जाती है।
दूसरे बताते हैं। जी।
आ, जैसे पिताजी की भी नौकरी है, नौकरी थी, एक सरकारी नौ, नौकरी थी उनकी, लेकिन उसके बावजूद भी किसी आ, पड़ोसी हो गया या फिर कोई और हो गया तो जाति के नाम पर उनको बुला देना, उसका बेटा, हाँ दुसधा का बेटा, समझ रहे हैं।
जी। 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 समझ गए। जी जी।
तो लोग, बहुत लोग बोलते थे कि अरे हमें तो बचपन में कि अरे हमें तो अपनी जाति ही नहीं पती है।
जी।
तो मुझे लगता है एक प्रिविलेज कास्ट को जाति उनको, हाँ
नहीं, उन, क्योंकि क्योंकि वो जाति की बात करेंगे तो उनका हित जो है ना, हित पे हमला होता है, तो वो कहते हैं कि जाति है ही नहीं है।
हित, हाँ हाँ हित पे हमला होता है, जाति है ही नहीं। और हमें हमें मतलब पता चल जाता है, हम जिस तरह वही बोल रहे हैं ना कि ये कोई पड़ोसी हो गया या फिर उस तरह की घटनाएं हुई हैं मतलब बचपन में भी।
जी। जी।
लेकिन हाँ, बहुत डायरेक्ट उसको बहुत मैं अंदर तक नहीं लिया हूँ, क्योंकि एक होता है कि आप जब पढ़ रहे होते हैं या लिख रहे होते हैं तो कुछ चीज़ों को आप वो भी मार भी देते हैं अपने, और बचपन में उतना ज़्यादा आपको एक दिन का असर पड़ता है, फिर दूसरे दिन आप फिर खेलकूद में निकल जाते हैं, पढ़ाई में निकल जाते हैं।
लेकिन आप तो अभी अभी आप जी, आप सोच सकते हैं उसके बारे में।
अभी जिस जिस वक्त बिल्कुल वही बात है ना, इसीलिए तो मैं बोलता हूँ कि हम एक समय आगे जाकर जो हम पीछे देखते हैं और विश्वविद्यालय में रहते हुए देखते हैं, तो एक क्रिटिकल एनालिसिस उसका करना कि क्या था और किस तरह किस किस तरह से ये भेदभाव स्कूलों में, मोहल्लों में चल रहा था।
जी जी जी। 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 जी।
तो वही तो तब हम हम स्कूलों को भी एनालाइज करते हैं कि स्कूल में जो वो टीचर आ रहे थे, जो ऐसी बातें करते थे, वो मतलब आ, कितना ऐसा था कि बहुत आसानी से कोई चोर चमार बोल देना, कोई टीचर को, कोई शिक्षक बोल दे रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल। मतलब ऐसा लगता है कि ये लैंग्वेज मतलब नॉर्मल लैंग्वेज का ही है।
हाँ, नॉर्मल लैंग्वेज का है, तो उस समय तो हमें बहुत वो नहीं होता था।
हाँ जी जी। जी।
हाँ, लेकिन अब जब पीछे मुड़ के देखता हूँ तो बोलते हैं कितना गलत है कि क्या असर पड़ रहा है।
जी।
मतलब कोई भी उस जाति का छात्र है तो अंदर ही अंदर उसको घोट जाता है, क्योंकि टीचर से बहुत लोग नहीं वो करना चाहते हैं और चुप रह जाते हैं। तो यही चीज़ है, तो ये रहा।
अच्छा, अगर आप दलित ऑटोबायोग्राफी को देखें तो वहाँ पे जो तालीमी इदारे हैं, जो स्कूल्स हैं, कॉलेजेस हैं, वो बहुत ज़्यादा वहाँ पे कास्ट डिस्क्रिमिनेशन होता है।
हम्म। बिल्कुल।
और अभी तो कैंपस में JNU में मांग भी है कि रोहित वेमुला एक्ट को लागू किया जाए, आप लोग भी मांग करते हैं, BAPSA के लोग भी मांग करते हैं।
एकदम।
तो आप ये बताइए कि आप गया से रांची, रांची के बाद दिल्ली यूनिवर्सिटी, फिर दिल्ली में ही अंबेडकर यूनिवर्सिटी, JNU, इतने तमाम यूनिवर्सिटी में आप पढ़ रहे हैं, घूम रहे हैं, तो क्या ये डिस्क्रिमिनेशन का लेवल जो है वो कम होता है, ज़्यादा होता है, या छुप छुपा के हर जगह कायम है?
हर जगह है, बदलते रहता है, तरीका बदल जाता है।
जी।
आप दिल्ली विश्वविद्यालय में लोग आपके साथ जो बैठते हैं, आपके साथ जो रहते हैं, वो आपसे छुआछूत मुश्किल है कि करें, ओपनली नहीं करेंगे, लेकिन आपके मेरिट पे सवाल उठाएंगे।
मतलब ओपनली नहीं करेंगे। जी। अच्छा। <laughs> हाँ।
हाँ, आपके मेरिट पे कुछ चीज़ें आप गलत अंग्रेज़ी बोल दिए हैं तो आपका तुरंत वहाँ पे आ, कुछ लोग ऐसे हैं, मतलब मैं तो एक समाज तो अब थोड़ी सी बेहतरी की तरफ, मतलब प्रोग्रेसिव तबकों में तो थोड़ा सा बेहतरी है, लेकिन ऐसे अ, लोग मौजूद ही रहते हैं हर जगह कि जो आपके मेरिट पे, आपके अंग्रेज़ी को देखकर, आपके आपके हैंडराइटिंग तक को देखकर चीज़ें।
जी। जी जी। हम्म। Dhananjay, राम मनोहर लोहिया की एक किताब है का, कास्ट सिस्टम, मैं पढ़ रहा था एक दो दिन पहले, तो लोहिया जी ने एक बहुत ही दिलचस्प बात की जो कि आपकी बात से बिल्कुल मिल रहा है।
हम्म।
वो कह रहे हैं कि कुछ लोग जो होते हैं वो कहते हैं कि मैं जाति को नहीं मानता, है ना, बर्थ बेस्ड जाति को नहीं मानता, मैं सबको बराबरी का मौका देता हूँ, लेकिन वो मेरिट की बात करते हैं।
हम्म हम्म।
तो, तो लोहिया जी कह रहे हैं कि मेरिट की बात करना भी जातिवाद को एक अलग तरीके से, मैं एक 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 नए अंदाज में बात करने की बात।
हाँ हाँ हाँ। अब किसे देखना है। बिल्कुल बिल्कुल, मेरिटोक्रेसी यही चीज़ तो है कि आप एक दलित का बच्चा है, एक मजदूर का बच्चा है, आप देखिए कि वो दिन भर काम भी कर रहा है दुकानों में या फिर कहीं भी और पढ़ाई भी कर रहा है, और वो बेहतर नंबर लाता है, सत्तर परसेंट लाता है।
जी। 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 जी।
और एक है कि दिन भर एसी में पढ़ रहा है, बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं है, सुबह सुबह दूध मिल जाता है, शाम में बढ़िया खाने को मिल रहा है उसको, और उसके बाद भी पढ़ रहा है, ट्यूशन भी उसके दो दो लगे हुए हैं, और वो पचासी परसेंट लाता है, नब्बे परसेंट लाता है। तो आप कहिए ना कि आप वो मेहनत करके उसके पास मतलब एक अ, ऐतिहा उसके पास ऐतिहासिक कुछ नहीं रहा है, उसके पास आप उसके पास कोई पूंजी नहीं है, कोई उसके पास रिसोर्सेज नहीं है, ना उसको सुविधाएं हैं, और उसके बावजूद आपसे टक्कर ले रहा है, और आपको इस बात के लिए चुभने लगता है कि उसका सत्तर परसेंट में कैसे एडमिशन हो जा रहा है, उसका बासठ परसेंट में कैसे एडमिशन हो जा रहा है।
समझ रहे हैं ना, जब रिजर्वेशन मिलता है तो
तो Dhananjay, आप ये कह रहे हैं कि जो दिल्ली यूनिवर्सिटी जैसे बहुत ही, जो कहते हैं कि बहुत ही लिबरल हैं, बहुत मॉडर्न हैं, तो वहाँ पे कपड़ों में, लिबास में, लाइफ स्टाइल में मॉडर्निटी देखेगी, लेकिन जो जो सही में सोशल जस्टिस को अपनाने के लिए वो भी आगे एक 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 एक, एक हद से आगे नहीं आ पाएंगे वो।
नहीं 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 नहीं, आते हैं लोग। मैं ये भी नहीं बोल रहा हूँ कि नहीं आते हैं लोग। वहाँ पे ऐसे भी लोग हैं कि जो हर वक्त सोशल जस्टिस, सामाजिक न्याय की बात करते हैं और उसके लिए खड़े भी रहते हैं। मैं एकदम, मैं पूरा एक छोट इस सेक्शन है कि जो छोटा सेक्शन है, ये अपर कास्ट फ्यूडल दिमाग वाले लोग हैं, मौजूद हैं, छोटा छोटी छोटी संख्या है उनकी, लेकिन वो हावी होते हैं, वो उस चीज़ पे हावी पड़ जाते हैं डिस्क्रिमिनेशन के मामले में।
जी। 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 जी।
और फिर कह लीजिए कि उस जगह पर मौजूद हो के किसी को नीचा दिखाने के लिए।
जी।
तो ये बहुत छोटा तबका है, लेकिन एक तबका है कि जो हर समय सामाजिक न्याय के लिए लड़ाई लड़ रहा। इसी कैंपस में अलग अलग संगठनें हैं सोशल जस्टिस की जो बातें करती हैं। तो मुझे लगता है हमें हमें आ, हमें इस तरफ से भी देखना चाहिए कि लोग लड़ने वाले भी लोग हैं वहाँ पे।
अच्छा, इस तरह के एक्सपीरियंस आपके अंबेडकर यूनिवर्सिटी और JNU में है, जो जो आपके साथ कभी हुए इस तरह से कास्ट डिस्क्रिमिनेशन की ऐसी कुछ चीज़ें?
अंबेडकर में तो नहीं, अंबेडकर में तो मैं नहीं बोल पाऊंगा कि अंबेडकर में इस तरह के कोई डिस्क्रिमिनेशन हुआ है।
JNU में आप देखते हैं बच्चों के साथ इस तरह की चीज़ें होती हैं।
नहीं नहीं, JNU का देखिए ना कि और जैसे बड़े बड़े यूनिवर्सिटीज़ में अभी क्या चल रहा है, अभी चल रहा है कि जो वाइवा होता है, इंटरव्यू होता है, वो एक डिस्क्रिमिनेशन का पैटर्न बन चुका है।
जी।
देखिए, टीचर हमें प्यार करता है, मानता हूँ कि प्रोफेसर जो है मेरे पढ़ाई पे, मेरी लिखाई से बहुत प्यार करता हूँ, जानता है कि मैं तीस में से पच्चीस नंबर ले आऊँगा, मान लेते हैं, लेकिन मैं दलित जाति से हूँ, दलित समाज से हूँ, तो मुझे उतना ही नंबर देगा कि मेरा कैटेगरी में एडमिशन हो जाए, कि यूआर को रिजर्व रखना चाहते हैं,
हम्म। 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 समझ गया। मतलब क्या है कि मतलब यूआर जो है, मतलब अनडिक्लेयर्ड रिजर्व हो गया, मतलब दस दस या पंद्रह परसेंट या बीस परसेंट जो ऊंची जाति के जो लोग हैं।
रिजर्व हो गया है बिल्कुल, पचास परसेंट है वो तो, फिफ्टी परसेंट है।
नहीं नहीं, मैं कह रहा हूं कि जो असल आबादी पंद्रह परसेंट जी परसेंट हाँ हाँ
हाँ, असल आबादी है, हाँ, उसके लिए पचास परसेंट रिजर्व हो गया है। तो वही बोल रहे, तो ये डिस्क्रिमिनेशन है।
जी।
हाँ, तो ये यूनिवर्सिटीज़ में चल रहा है कि आप इतना ही नंबर दे, आप देख लीजिए, डेटा निकाल के देख लीजिए किस सेंटर में, आ, मुझे लगता है एक दो छोड़कर कहीं नहीं ऐसा होगा कि कोई दलित यूआर में क्वालिफाई कर रहा है।
अच्छा Dhananjay, एक चीज़ आप देखिए कि ये JNU को काफ़ी प्रोग्रेसिव माना जाता है, चालीस साल पचास साल से यहाँ पे स्टूडेंट यूनियन में लेफ्ट के लोग रहे हुए हैं, बहुत सारे टीचर भी प्रोग्रेसिव तथाकथित बहुत ही सामाजिक न्याय से जो जुड़े हुए लोग रहे हैं, क्लेम करते हैं।
हम्म हम्म
लेकिन अभी भी मैं भी कैंपस में जब से 2009 में जब मैं आया तो मैं बहुत बार देख रहा हूँ कि एक डिमांड कंटिन्यूअस सारे संगठन की तरफ से आती है, एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम भी लगाते हैं, हम इल्ज़ाम में नहीं जाते हैं, रिजर्वेशंस फुलफिल नहीं होता है, जो बैकवर्ड क्लासेस दलित्स के जो फंड्स होते हैं उसका मिसयूज होता है, आपको वाइवा में बहुत कम नंबर दिया जाता है। एक नाफे कमेटी की भी रिपोर्ट आई थी कि जो बता रही है कि हाँ दलित और पिछड़े बच्चों को, माइनॉरिटीज़ के बच्चों को, महिलाओं को कम नंबर दिया जाता है। तो ये ये आपको नहीं लगता कि बहुत एक विरोधाभास है कि एक बहुत प्रोग्रेसिव सेंटर भी है, प्रोग्रेसिव यूनिवर्सिटी भी है और साथ साथ ये भी चीज़ें साथ साथ चल रही हैं?
बिल्कुल, मेन बात है कि इस यूनिवर्सिटी में भी लोग कहाँ से आ रहे हैं, समाज के अलग अलग हिस्सों से ही तो आ रहे हैं।
जी।
समाज में अलग अलग दिक्कतें होंगी तो वो कैंपसेस में भी होंगी।
जी।
और आप देखिए कि अगर रिजर्व, लेकिन यहाँ पे वही बात है कि यहाँ पे एक ऐसा तबका है कि जो हर समय छात्रों के लिए खड़ा रह रहा है और उस चीज़ को अनलर्न करवाने के लिए कई तरीके अपनाए जाते हैं।
जी।
कैंपस ऐसा है कि जो सिखा कितना पाएगा लेकिन भुला भुलवाता बहुत है। आपके फ्यूडल मानसिकता को कोशिश करता है कि वो ख़त्म हो, आप भूले उसको और आप बेहतर तरक्की पसंद व्यक्ति बने, ठीक है। और आप देखिए कि जितने ओबीसी रिजर्वेशन की बात है, मंडल टू जब आता है तो आप 2009 में आए होंगे तो उस समय AISA की यूनियन थी और वो लड़ रही थी इसी तीन साल का आ, तीन साल की एक लीगल हम लोग लड़ाई भी लड़ते हैं और वहाँ पे जीतते भी हैं इस बात के लिए कि रिजर्वेशन तो हो गया है लेकिन फुलफिल नहीं हो पा रहा सत्ताईस परसेंट ओबीसी को। तो इस बात के लिए कोर्ट से हम जीत कर आते हैं। और और आप जो कमेटियाँ ही बनती है 2012 में जब सुचेता रहती हैं तो उस समय आप देखिए प्रेसिडेंट छः महीने का टेन्योर रहता है, उसमें भी ये वाइवा इस बात के लिए मनवाया जाता है कि वाइवा में जाति के नाम पर गड़बड़ियाँ हो रही हैं, आप ट्रांसपेरेंसी नहीं है, गलत तरीके से नंबर दिया जा रहा है और इस बात को प्रशासन को मानना पड़ता है। तो प्रशासन तो हर दौर का अपने अपने तरीके से छात्रों पे जुल्म ढाता है, लेकिन वही है कि यहाँ के छात्रों की एक लड़ाई रही है कि इसको तरक्की पसंद प्रगतिशील आज भी बोला जा रहा है। आज भी लोग बहुत खुश हैं कैंपस में ना, कैंपस या कैंपस के बाहर देख लीजिए कि JNU है जो बचा रहा, JNU जो
लेकिन ये भी तो हकीकत है कि जो समाज में 80 या 90 फीसद जिनकी आबादी है, उन उन उनका रिप्रेजेंटेशन जो यूनिवर्सिटी के जो कॉलेज और प्रोफेसर्स और जो भी बड़े बड़े पोस्ट पे वहाँ पे नहीं होता है।
हम्म।
और इस तरह की आलोचना जो है अंबेडकरवादी संगठन BAPSA भी करती है कि लेफ्ट वाले लोगों ने क्यों नहीं हमारी लड़ाई लड़ी जब वो कहते हैं कि हम न्याय की बात करते हैं।
नहीं बिल्कुल, आप वही मैं आपको बता रहा हूँ ना कि ये जब सत्ताईस परसेंट ओबीसी रिजर्वेशन की बात कर रहा तो कौन लड़ रहा है वहाँ पे? AISA ही लड़ रही है, डिप्रिवेशन पॉइंट की लड़ाई लड़ रहे हैं हम लेफ्ट के लोग वहाँ पे हैं। आप देख लीजिए कि माइनॉरिटीज़ की लड़ाई, आप जानते हैं कि मदरसा के सर्टिफिकेट को पहले रिकॉग्नाइज नहीं किया जाता था, है ना। कैंपस आपके सामने है, JNU आपके सामने है, लेफ्ट जो लड़ता है और मदरसा के सर्टिफिकेट को रिकॉग्नाइज करवाता है इस कैंपस में। तो कहने का मतलब है कि सामाजिक न्याय की लड़ाई ये हमारी एक प्रायोरिटी रही है और हर वक्त में लड़ते रहे। और मुझे नहीं लगता है कि BAPSA या फिर कोई और बहुजन संगठन की एकल जिम्मेदारी है कि सिर्फ वो लड़ेंगे। हम तो लड़ते आ रहे हैं, हमें बताने की ज़रूरत नहीं है बहुत सारी चीज़ें कि आ, हम, और क्योंकि सब जग जाहिर है, सब देख रहे हैं कि कौन किस मैदान में खड़ा है, ठीक ना। हम फांसीवाद के खिलाफ भी एक सड़कों पर लड़ रहे हैं और हम जाति विनाश की भी लड़ाई लड़ रहे हैं और और कैंपसेस में, विश्वविद्यालयों में, क्लासरूम में, फैकल्टी में, दफ्तरों में, हर जगह रिप्रेजेंटेशन हो, इसकी लड़ाई भी लड़ रहे हैं। तो वही बात है कि लड़ाई तो है।
अच्छा, ये देखिए, अंबेडकरवादी संगठन जो है उनकी तरफ से एक बात ये आती है, जो लेफ्ट पार्टियों का वो क्रिटिसाइज, मतलब उसकी आलोचना कुछ इस अंदाज में कहते हैं कि जिसकी लड़ाई हो वही लड़े, माने ऑपरेस्ड की लड़ाई ऑपरेस्ड ही लीड करेगा, जिसको कहते हैं अंग्रेजी में ऑटोनोमस दलित मूवमेंट हो या ऑटोनोमस मूवमेंट होना चाहिए ऑपरेस्ड का। तो इस बुनियाद पे वो कह रहे हैं कि इस कैंपस में वंचितों को अंबेडकरवादी संगठन का साथ देना चाहिए, ना कि लेफ्ट का, जिनकी लीडरशिप जो है वो ज़्यादातर जो गैर दलित या गैर बहुजन की होती है।
मुझे लगता है कि जहाँ दलितों और वंचितों की लड़ाई की बात है तो हमें तो सबसे पहले सारे वंचितों को साथ में आना पड़ेगा।
जी,
क्या महिलाएं वंचित नहीं हैं? एकदम वंचित है। मुसलमानों पर जुल्म ढाया जा रहा है, वो भी वंचित है। आप देख लीजिए कि जो एल जी बी टी क्यू समाज से आते हैं लोग, उस उस जेंडर से आते हैं, क्या वो वंचित नहीं है? वो भी वंचित है। तो वंचितों के अलग-अलग ग्रुप्स हैं और हम सबको साथ आने की ज़रूरत है। हम एक ऑटोनोमस चीज़ को लेकर कहेंगे कि सिर्फ हमें यही लड़ना है, तो हमें अगर ऐसा ना हो कि कोई हमारे बीच से ही, हमारे वंचित समाज से ही कोई पीछे छूट जाए, तो हमारी लड़ाई एक समग्र लड़ाई है, सबको साथ लेकर एक बेहतर लड़ाई कि सबका रिप्रेजेंटेशन हो सके, सबको जीत मिल सके, हमारी ये लड़ाई है। और इसके साथ साथ ऑटोनोमस कोई लड़ाई नहीं होती। हम आप बोल तो रहे इस कैंपस में आ, मेरा रूममेट है, मेरे बगल में लोग रहते हैं, अगर कुछ दिक्कत होती है मुझे तो ये सब आएंगे साथ में। और वहाँ पे मैं ये नहीं पूछने जाऊँगा कि आप क्यों आए हैं, आप मेरी जाति के नहीं हैं, ये तो नहीं पूछूंगा ना, कैंपस में तो ये नहीं पूछूंगा। तो यही बात है कि हम अगर इस कैंपस में संघर्ष कर रहे होते हैं, लड़ रहे होते हैं, फी हाइक के खिलाफ हम लड़ रहे हैं, तो फी हाइक होगा तो मुझे पता है कि इस देश के वंचितों को सबसे ज़्यादा इस पे दिक्कत होगी, वो नहीं आ पाएंगे कैंपसेस में, उसके साथ और भी लोग होंगे कि जो नहीं आ पाएंगे, लेकिन फी हाइक होगा तो सबके लिए ही होगा।
ठीक है, किताब नहीं रहेगी लाइब्रेरी में तो मैं भी नहीं पढ़ पाऊँगा, आप भी नहीं पढ़ पाएंगे। यही चीज़ है। तो संघर्ष के मैदान में, इस कैंपस के अंदर जो हम संघर्ष कर रहे हैं एक साथ मिलकर, हाथ में हाथ पकड़कर, तो वहाँ पे हम कह लीजिए कि जाति नहीं पूछते हैं संघर्ष में, लेकिन रिप्रेजेंटेशन के सवाल पर हम खड़े हैं, हमेशा रिप्रेजेंटेशन के सवाल पर खड़ा रहे।
अगर रिप्रेजेंटेशन के सवाल पे खड़े हैं तो ये क्यों इस तरह की बातें आती है कि 30 सालों में या 27 सालों में कोई Dalit President आया है, और दूसरी तरफ देखें कि जो गैर दलित हैं, खासकर जो ऊंची जाति के लोग हैं, उनके प्रेसिडेंट बार बार आते हैं, वो भी लेफ्ट के प्लेटफॉर्म से ही आते हैं।
नहीं, ऐसा नहीं है। आप देख लीजिए कि चुनाव तो लड़ ही रहे हैं लोग। अपराजिता राजा आपके सामने लड़ी हैं चुनाव, ठीक है।
जी।
पिंडिका अंबेडकर आपके सामने चुनाव लड़े हैं अध्यक्ष पद से, ठीक है। आ, इस कैंपस में नेतृत्व करने वाले AISA के जो लीडर रहे हैं, आप देख लीजिए आज भी हमारे यूनिट के अध्यक्ष और प्रेसिडेंट कौन है? सेक्रेटरी एक दलित है, अध्यक्ष जो है एक मुस्लिम है। वंचितों की आवाज़ हमारे साथ है। रामा नागा यूनियन के ही मेंबर हैं थे, चिंटू कुमारी, कॉमरेड चिंटू यूनियन के ही मेंबर थे, आउटगोइंग यूनियन में साकेत मून किस समाज से आते हैं। तो एक लंबी फहरिस्त है कि जो इस कैंपस को दलितों, आदिवासियों, पिछड़ों, मुसलमानों ने लीड किया है। ऐसा एक संगठन है कि जो माइनॉरिटी को, जब मुसलमानों पर इतना हमला तेज आज के वक्त में हो रहा है, तो एक मुसलमान को अध्यक्ष बनाता है इस कैंपस में, उनके लिए खड़ा होता है, उनके लिए लड़ता है। एक ही पैनल में दो दो मुस्लिम होते हैं। आप देख लीजिए वाइस प्रेसिडेंट सिमोन जोया खान किस समाज से आ रही हैं। तो ये कह देना, ये मेन बात है। एक आज मैं जब से अध्यक्ष बना हूँ, लोगों में एक कह लीजिए कि उनको मज़ा भी आ रहा है कि ये टर्म गिराने में कि सत्ताईस साल बाद, सत्ताईस साल बाद। सही बात है कि अध्यक्ष जीता हूँ मैं सत्ताईस साल बाद, लेकिन नेतृत्व करने वाली ताकतों में हमेशा से इस कैंपस में दलित, आदिवासी, मुसलमान, महिलाएं रही हैं। तो ये हमारी लड़ाई है, हमारी जीत भी है।
अच्छा, कैंपस के अंदर में एबीवीपी के खिलाफ, जो कि आरएसएस और बीजेपी की संगठन है, हिंदुत्व की ताकतों के खिलाफ लड़ने के लिए लेफ्ट का कहना है कि लेफ्ट ही लड़ सकती है उनके खिलाफ, सांप्रदायिकता के खिलाफ।
हम्म हम्म।
लेकिन BAPSA के जो कैंडिडेट हैं, अध्यक्ष के कैंडिडेट हैं, उन्होंने अपने स्पीच में, प्रेसिडेंशियल डिबेट के स्पीच में, BAPSA यानी एक अम्बेडकराइट संगठन है, फूले और पेरियार की विचारधारा पे आधारित है, उनका कहना है कि नहीं, जो असल में अम्बेडकराइट संगठन होंगे वही लड़ेंगे आपको सांप्रदायिकता से और, और जो हिंदुत्व की ताकतें हैं।
जी जी जी।
तो किसको माना जाए कि कौन एबीवीपी के खिलाफ फ्रंट में खड़ा है?
हम दोनों लड़ेंगे, दोनों लड़ सकते हैं।
<laughs> तो फिर आप अलायंस क्यों नहीं करते हैं उनके साथ?
हाँ?
अलायंस क्यों नहीं करते हैं?
क्यों नहीं, क्यों नहीं अलायंस कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं और बिल्कुल अभी हैं वो सेक्रेटरी हैं। आप देखिए कैंपस की, कैंपस के छात्रों की मैच्योरिटी देखिए कि ये भी आप देख जाने ना कि सात घंटे पहले हमारे साथी का नॉमिनेशन रद्द किया गया, लेकिन कैंपस के छात्रों ने, वो अलायंस थी हमारी कि इस बात को माना कि किसी को हराना है हमें, एवीपी को हराना है हमें, और उन्होंने बिना सोचे प्रियांशी आर्या जो BAPSA की जीती हैं उनको वोट देते हैं, उनको जिताते हैं और भारी मतों से जिताते हैं। तो ये हमारी जीत है यहाँ पे। और बिल्कुल लेफ़्ट की लेफ़्ट की एक लड़ाई है, लेफ़्ट सड़क पे लड़ रहा है, आ, सड़कों पे रहता है हर समय। मैं पिछले चार साल से इस कैंपस में हूँ और उसके पहले दिल्ली में हूँ। मैंने तो बहुत कम ही देखा है कि BAPSA सड़क पर आकर लड़ाई करती है, लेकिन उसके बावजूद मैं बोल रहा हूँ कि आप में जज्बा है, आप बोल रहे हैं तो आइए ना, साथ मिलकर लड़ते हैं। सिर्फ चुनाव ही नहीं ना है, चुनाव के बाद भी संघर्ष है, हर रोज़ एक संघर्ष है, हर रोज़ हम पर हमले हो रहे हैं, हर रोज़ हमें मारा जा रहा है, हर रोज़ एक नए नई चीज़ हो रही है इस देश में, इस फांसीवादी सरकार कर रही है हमारे साथ, हाशिए पर के लोगों पर जुल्म पर जुल्म ढाया जा रहा है। तो आइए साथ में चलिए सड़कों पर, हम तो खड़े हैं।
अच्छा, ए, एक चीज़ मैंने महसूस की कि
हाँ, हमारे सर फट रहे हैं, हमारे हमारे हम हमें लाठी मारा जा रहा है, तो हम तो हैं मैदान में।
जी जी
तो वही है कि आप भी दिखेंगे तो हमें अच्छा लगेगा।
अच्छा, आप जब प्रेसिडेंशियल स्पीच देने के लिए आए या जब आप चुनाव जीत गए तो मैंने देखा आपकी स्पीच को मैंने गौर से सुना, तो उसमें पहली बात या आप कहते हैं कि जय भीम लाल सलाम आप बोलते हैं, ठीक है, यानी अंबेडकरवादी विचारधारा जो है और लेफ्ट की विचारधारा के बीच में एक मेल होना चाहिए और इस, इस तरह का मैंडेट भी JNU के अभी इलेक्शंस में दिख रहा है।
हम्म
तो लेकिन जो आप जो BAPSA के लोग हैं या जो अंबेडकरवादी संगठन है वो इस दोनों मेल से लेकर थोड़ा वो घबराते हैं और वो कहते हैं कि जो वामपंथी संगठन है उसके अंदर में जो लीडरशिप है वो लीडरशिप नीचे के तबके से नहीं आती है, तो एक तरह का खौफ और भय है। तो ये दोनों विचारधाराओं को साथ लाने के लिए आप क्या करेंगे, क्या और करने की ज़रूरत है?
हम्म। पहली बात तो जो ये बोलते हैं कि लीडरशिप नहीं, आपके सामने मैं बैठा हुआ हूँ, इसमें तो नीचे से आया हुआ हूँ मैं, मतलब लीडरशिप में हूँ, JNU अध्यक्ष हूँ आपके सामने, तो ये तो पहले जगह पर पहले पहले जगह पर वो फेल हो जा रहे हैं उनके।
जी। मतलब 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 असल, मतलब दिल से जय भीम लाल सलाम को जोड़ने के लिए क्या और करना होगा? जी जी।
अब मुझे लगता है कि अब हमारी तरफ से तो मतलब हमारी तरफ से तो पहलकदमी है ही कि हम चाहते हैं कि आज, जैसा मैं पिछले सवाल में ही बोल रहा था कि जैसा अभी हम चाहते हैं कि जय भीम, लाल सलाम, जो मुसलमानों के नारे हैं, जो सतरंगी सलाम है, ये जो तमाम वंचितों के सलाम हैं, वो एक साथ लगे।
जी।
आ, क्योंकि आज की ज़रूरत है ये, आज की ज़रूरत है कि वो जो शक्ति है आपके सामने, वो मुसलमानों पे हमला कर रही है, वो दलितों का रिजर्वेशन ख़त्म करना चाहती है, मतलब हमला कर रही है, महिलाओं पर उत्पीड़न तेज है। और आप देख लीजिए कि सेम सेक्स मैरिज को लेकर किस तरह का आ, ये लेकर आते हैं, जो रूढ़िवादी सोच है। तो एक यही ताकत है जो हर आ, हर मजलूम पर, आ, हर गरीब पर, हर हाशिए पर के लोगों का पर जुल्म कर रही है। सब एक ही तरह के लोग हैं। वही आदमी है कि जो एक मुसलमान से भी नफरत कर रहा है, एक दलित से भी छुआछूत कर रहा है, एक महिलाओं पर भी हमला कर रहा है, एक एल जी बी टी क्यू से भी सम, समाज से भी नफरत कर रहा है। एक ही आदमी, एक ही विचारधारा है। तो जब एक विचारधारा हम सब पर हमला कर रही है तो हमारी तो जिम्मेदारी है कि हम सारे लोग मिलकर उसको ध्वस्त करें।
अच्छा, हमारे बहुत सारे साथी जो हैं वो लेफ्ट संगठन के साथ जुड़े हैं, उनका कभी-कभी बस एक या दो सवाल और ले लूँगा।
जी जी।
वो उनका कहना ये है कि जो एक लेफ्ट क्रिटिक भी कैंपस की पॉलिटिक्स का होता है कि कैंपस में क्या है कि जब छात्र राजनीति जब होती है तो यहाँ पे जो लीडर चुन के आते हैं या इलेक्टेड होते हैं तो वो उस समय तो आ, मतलब समाज बदलने की बात होती है, लेकिन कैंपस छोड़ने के बाद आ, जब बड़ी राजनीति में जाते हैं तो फिर जो मुख्य धारा की जो राजनीति है उसमें कहीं ना कहीं वो बह जाते हैं। तो इस इस भटकाव से भी आप चिंतित हैं? आपको भी लगता है डर कि इस तरह की भटकाव अगर आप कैंपस के बाहर जाएंगे तो आपके ऊपर भी असर पड़ेगा?
नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, क्योंकि आ, हम लोग हैं कि आप देखिएगा कि आप जब मैं क्या मतलब राजनीति में आ रहा हूँ, मैं AISA जुड़ता हूँ, तो हम लोग कॉमरेड चंदू को अपनाते हैं।
जी।
कॉमरेड चंदू हमारे लिए हीरो होते हैं कि एक व्यक्ति जो AISA से यहाँ पे चुनाव लड़ता है, अध्यक्ष बनता है, और वो वामपंथ की राजनीति को लेकर सिवान जा रहा है, सिवान में संघर्ष करने के लिए जा रहा है, सामंती दबदबे के खिलाफ संघर्ष करने जा रहा है, और वहाँ उनकी हत्या कर दी जाती है, वो शहीद होते हैं वहाँ पे। आप देख लीजिए कि इस तरह के और भी लोग हैं। कॉमरेड सुचेता डे, आप देखिए कॉमरेड सुचेता बगल में कुसुमपुर पहाड़ी है, छोटी सी बस्ती है, एक हज़ार घरों की, वो अध्यक्ष रही हैं यहाँ से, लेकिन आज भी कंधा से कंधा मिलाकर उस बस्ती में संघर्ष कर रही हैं, लोगों के दैनिक सवालों पर वो संघर्ष कर रही हैं। प्रियंका गांधी कैंप बगल में है, जो स्लम एरिया है, वहाँ पे वो संघर्ष कर रही हैं और वो उनकी आवाज़ बनी है। तो इस तरह के और ऐसे कई लोग हैं। संदीप सौरभ, वो आज भी वामपंथी विचारधारा से हैं और आज वो सक्रिय राजनीति में और जो वोट की राजनीति में उसमें भी वहाँ पे मजबूत आवाज़ उठा रहे हैं।
तो ऐसे लोग हमारे आ, मुझे लगता है कि हीरो हैं कि जो इस विचारधारा को लेकर हर मोर्चे पर लगे रहें, लड़ते रहें और लड़ रहे हैं और मौजूद हैं।
आखिरी सवाल, आपने इलेक्शन JNUSU का जीत लिया है, एबीवीपी को आपने बड़ी हार दे दी, बहुत लोगों को डर लग रहा था कि कहीं भगवा ताकतें JNU जैसी जगह पे भी ना आ जाए।
हम्म।
अब साल भर आपके पास यूनियन है और मैंने आपके पीछे स्पीचेस भी सुने कि इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए आप काम करेंगे, ड्रॉप आउट रेट को कम करने के लिए काम करेंगे और कैंपस को जेंडर सेंसिटिव बनाने के लिए आप काम करेंगे।
जी जी।
बस एक बार संक्षेप में बता दीजिए कि आने वाले दिनों में आप अपने आप को एक, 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 एक एक्टिविस्ट के तौर पे, चाहे कैंपस के अंदर हो या कैंपस के बाहर हो, कैसे अपने आप को आपका फ्यूचर देखते हैं, या जो आपके चाहने वाले हैं, जो आपको अप, आ, अपना आइडियल मानते हैं, उनके लिए आपके क्या मैसेजेस हैं?
नहीं, मैसेजेस यही है कि जो कैंपस के अंदर पहली जिम्मेदारी मेरी कैंपस है कि कैंपस के लोगों ने मुझे चुना है और कैंपस के हक के लिए चुना है कि कैंपस के हक की आवाज़, छात्रों की आवाज़ को मैं प्रशासन तक पहुंचाऊं, इसके लिए चुना है।
जी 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 जी।
तो शुरुआत मेरी कैंपस ही है। मैं कि कैंपस के हर एक उस तबके के लिए जो जिस चीज़ से परेशान है, इंफ्रास्ट्रक्चर का जहाँ इशू है उस पर बात करना, उसको लेकर जाना, छात्रों से मिलकर उनसे डिमांड लेना, एक चार्टर ऑफ डिमांड बनाना, वाइस चांसलर को देना, ये हमारे काम होंगे। इस तरह से हम शुरुआती काम कर रहे हैं। डिसीजन मेकिंग बॉडी में अभी तक हमें नहीं बुलाया गया एकेडमिक काउंसिल के मीटिंग में, तो उसके लिए भी हमें आगे तैयार होना है। तो कह लीजिए कि छात्रों के बीच में रहकर ही, छात्रों की आवाज़ सुनकर ही प्रशासन को, प्रशासन के पास जाना है और प्रशासन को बताना है कि हम चुनकर आए हैं और इन छात्रों ने, जो कैंपस के छात्र हैं, अपनी आवाज़ मुझे दी है, तो आप आपको सुनना पड़ेगा और उसके लिए छात्रों को भी एकत्रित होना पड़ेगा। कुछ कुछ भी अगर हम पर गलत होता है तो तो हम दोनों मिलकर, छात्र और हम JNUSU दोनों मिलकर इस प्रशासन से अपना काम निकलवाएंगे और जो भी हमारे काम रुके हुए हैं, फंसे हुए हैं और जर्जर हैं जो बिल्डिंग है, उन सारे विषयों पर हम बात करेंगे।
Dhananjay, आपने हमसे बात की, बहुत बहुत शुक्रिया और आपको ऑल द बेस्ट.
शुक्रिया भाई जी, शुक्रिया।
Thank you.